Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, गर्भ में लड़का है या लड़की ये जान पाना डिलीवरी तक बहुत ही मुश्किल है। डिलीवरी के बाद ही पता चल पाता है कि गर्भ में लड़का पल रहा है या फिर एक लड़की। और इंडिया में लिंग की जाँच कराना गैर कानूनी है, तो इसलिए आप लिंग की जाँच भी नहीं करा सकती हैं। लेकिन महिला में कुछ ऐसे symptoms नज़र आते हैं जिसको देखकर अनुमान लगाया जा सकता है कि गर्भ में लड़का है या फिर एक लड़की। महिला के अंदर बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, उसी में से कुछ symptoms नज़र आते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन से वो symptoms हैं जो baby boy होने के टाइम पर ही महिला में नज़र आते हैं। तो जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए जान लेते हैं सबसे पहले लक्षण के बारे में।
तो
माना जाता है कि pregnancy के दौरान अगर महिला का जो वजन है वो सामान्य है, पहले के मुकाबले अगर उनका बहुत ज़्यादा वजन नहीं बढ़ा है, पहले की ही तरह है, बस थोड़ा वजन उनका बढ़ा है, तो ऐसे में माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वहीं लड़की होने के टाइम पर महिला का वजन बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर pregnancy के दौरान महिला का जो पेट है वो बहुत छोटा है, सातवें आठवें महीने में भी उनका पेट बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर महिला का जो पेट है वो लंबा है, अंडाकार शेप में है, नीचे की तरफ झुका हुआ है, निचला हिस्सा जो है पेट का वो फूला हुआ नजर आता है, तो ऐसे में माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि बच्चे की हलचल अगर महिला को पाँचवें छठे महीने में महसूस होती है तो ये भी गर्भ में लड़का होने के बहुत ही सटीक लक्षण माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि pregnancy के दौरान महिला को अगर बहुत ज़्यादा स्मेल की समस्या हो रही है, उनको बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ की स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है, जैसे कि तड़का लगने की हो गई या अदरक लहसुन प्याज की हो गई, या फिर अगर कुछ भी किचन में छौंक लगता है तो उसका बहुत ज़्यादा उनको स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर pregnancy के दौरान महिला के कमर में दर्द की समस्या बनी हुई है, पेट के निचले हिस्से में महिला को दर्द की समस्या होती है, नाभि में खिंचाव महसूस हो, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि pregnancy के शुरुआत में अगर महिला को नमकीन, खट्टा, तीखा, चटपटेदार खाना बहुत ज़्यादा पसंद आता है और pregnancy बढ़ने के साथ साथ उनको मीठा खाना भी पसंद आने लगता है, सातवें आठवें महीने में जा करके उनको अगर मीठा खाने की बहुत ज़्यादा क्रेविंग होने लग जाती है, तो ये भी गर्भ में लड़का होने के ही संकेत को दर्शाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि महिला के महिला के जो पेट का दायां हिस्सा है उभरा हुआ नजर आता है, अगर बाहर की तरफ निकला हुआ नजर आता है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर pregnancy के दौरान महिला के बॉडी में अनचाहे बालों में बहुत ज़्यादा वृद्धि हो रही है, उनके पैरों में बहुत ज़्यादा हेयर ग्रोथ हो रहे हैं और जो वो बाल हैं वो कड़े कड़े नज़र आते हैं, स्ट्रांग नज़र आते हैं और घुंघराले से नज़र आते हैं, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर pregnancy के दौरान महिला का जो स्वभाव है वो वो बहुत ज़्यादा उग्र हो गया है, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन रहता है उनमें, उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, हर बात पर वो चिड़चिड़ी हो जाती हैं, तो ऐसे में माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर महिला का जो चेहरा है pregnancy के दौरान बहुत ज़्यादा डल पड़ गया है, मुरझाया हुआ सा नजर आता है, चेहरे पर छाइयाँ नजर आते हैं, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वहीं लड़का होने के टाइम पर महिला के जो बाल हैं बहुत ज़्यादा शाइनी हो जाते हैं, स्ट्रांग हो जाते हैं, घने हो जाते हैं और पहले के मुकाबले उनके हेयर ग्रोथ बहुत अच्छे हो जाते हैं, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ symptoms जो अगर महिला में नज़र आते हैं तो इससे घर बैठे अनुमान लगाया जा सकता है कि गर्भ में लड़का पल रहा है या फिर एक लड़की। लेकिन इतने सारे symptoms जो मैंने आपको बताए हैं, ज़रूरी नहीं कि ये अगर दिख जाए तो आपको लड़की नहीं हो सकती, सिर्फ लड़का ही होगा, इसे हंड्रेड परसेंट श्योर ना माने। ये बस महिलाओं का अनुभव है जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।